तो ये सारे बॉक्स जो आप लोग देख रहे हो सामने, ये सब मुझको अभी तक स्पॉन्सरशिप में मिले हैं। ये प्रोडक्ट मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट मिला है, मैंने इनके लिए एक भी रुपये पे नहीं किया है। ये कैमरा, ये तो मैंने खरीदा है, सबसे पहला कैमरा था मेरा यूट्यूब का, तो ये कैमरा हो गया, ये रिसेंटली मुझे सोनी ने भेजा है। और इसके अलावा हमारा माइक्रोफोन हो गया, ये माइक्रोफोन हो गया, ये माइक्रोफोन हो गया, ये हमारा ट्राइपॉड हो गया, मिनी ट्राइपॉड। तो ये सब प्रोडक्ट्स मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट मिले हैं स्पॉन्सरशिप में, यूट्यूब स्पॉन्सरशिप में। और ये तो सिर्फ कुछ प्रोडक्ट्स हैं, इनके अलावा और प्रोडक्ट मिले हैं। और इसके अलावा सबसे बड़ी चीज़, पैसे मिले हैं। कितने पैसे मिले हैं, कितने चार्ज करें मैंने ब्रांड्स को, कितने बोले हैं, आपको कितना बोलना चाहिए। इस वीडियो का टॉपिक यही है, आपको ब्रांड से कितने रुपए चार्ज करने चाहिए फॉर the YouTube sponsorship, चाहे वो एक डेडिकेटेड स्पॉन्सरशिप हो, चाहे वो इंटीग्रेटेड स्पॉन्सरशिप हो, या फिर कुछ अलग टाइप की स्पॉन्सरशिप हो जहां पर आप ब्रांड को प्रमोट कर रहे हो, वहां पर आपको ब्रांड से कितने पैसे लेने हैं। 2-3 साल से ये चीज़ें कर रहा हूँ, कितने पैसे मैंने ब्रांड से लिए इस चीज़ को लेकर, कितने पैसे आपको लेने चाहिए, ये सब मैं आज की इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आएगी तो जरूर लाइक कर देना, साथ ही चैनल सब्सक्राइब कर देना। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो वीडियो में मैं डायरेक्ट इस पे आने से पहले कि मैं कितने पैसे चार्ज करता था ब्रांड से, वो पूरी रिपोर्ट दिखाऊंगा आपको। 0 सब्सक्राइबर से लेके आज 4 लाख 5 लाख सब्सक्राइबर्स तक मैंने कितने पैसे चार्ज करें, किस पॉइंट पर, वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले ये चीज़ बता दूं कि 3 चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी चाहिए जिससे आपको ये पता चलेगा आपको कितने पैसे बोलने हैं ब्रांड को, आपकी चैनल की, आपकी ऑडियंस की वर्थ क्या है, ब्रांड को कितने पैसे आपको देने चाहिए। ये 3 चीज़ों से आपको पता लग जाएगा। सबसे पहली चीज़ जो मैटर करती है वो है आपकी नीश, आप किस कैटेगरी पे वीडियोज़ बनाते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं टेक में वीडियो बनाता हूँ, मैं इन टाइप की वीडियोज़ बनाता हूँ, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स इनके ऊपर वीडियो बनाता हूँ, कैसे ग्रो करने हैं, या फिर टूल्स के ऊपर वीडियो बनाता हूँ, तो इनके ऊपर ज़्यादा पैसे ब्रांड देता है कंपेयर टू एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, जहां पर क्या होता है हर कोई एंटरटेनमेंट वॉच करता है। वो आप खुद ही साइड लगा सकते हो, हर कोई एंटरटेनमेंट वॉच कर रहा है। मैं भी एंटरटेनमेंट वीडियोस देखता हूँ और एक वो बंदा भी देखता होगा जो घर पे खाली रहता होगा, लेकिन ब्रांड की उसके लिए ज़्यादा वैल्यू है जो मैं हूँ, जो एक क्रिएटर, जो बंदा काम कर रहा है, जो उस ब्रांड का सामान खरीद सकता है, सर्विस या उनका प्रोडक्ट खरीद सकता है, उनकी ज़्यादा वैल्यू है। और वो कौन खरीदेगा? ज़्यादातर एंटरटेनमेंट वाले नहीं खरीदते। वहीं पर मैटर करती है नीश, मैटर करती है। अगर आप अच्छी नीश में हो जहाँ पर आपकी ऑडियंस अच्छी है तो आपको ब्रांड ज़्यादा पे करेगा। फॉर एग्जांपल टेक में ब्रांड ज़्यादा पे करते हैं, फाइनेंस, बिजनेस, इनमें स्पेशली ज़्यादा पे करते हैं, हेल्थ जहाँ पर जिम विम ये सब चीज़ें, इनमें बहुत ज़्यादा पे करते हैं brand compare to entertainment industry. आपको ये चीज़ I hope पता हो, एंटरटेनमेंट में ब्रांड थोड़ा कम पे करते हैं, बट इतना कम भी नहीं कि आप निराश हो जाओ अगर आप एंटरटेनमेंट में हो। दूसरी चीज़ जो मैटर करती है और ज़्यादा लोग बोलते हैं नहीं ये मैटर नहीं करता, वो है आपका ऑडियंस का साइज़। ये चीज़ डेफिनेटली मैटर करती है, मैं खुद के एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ। मैटर करता है आपके कितने व्यूज़ आते हैं, मैटर करता है आपके कितने सब्सक्राइबर्स हैं और कितना इंगेजमेंट रेट है। ये तीनों चीज़ें मैटर करती है। अगर आपके सब्सक्राइबर्स ज़्यादा हैं तो ब्रांड्स आपको ज़्यादा पे करें। कौन है यार? अगर आपके सब्सक्राइबर्स ज़्यादा हैं, आपकी ऑडियंस बड़ी है, तो ब्रांड आपको डेफिनेटली ज़्यादा पे करने वाले हैं। अगर मैं आपको एक सिंपल चीज़ बता दूं, फॉर एग्जांपल अपने से लेके चलता हूँ, ठीक है। मेरे एक टाइम पे 3 लाख सब्सक्राइबर्स थे, ठीक है। उस टाइम पे मेरे एवरेज व्यूज़ 50,000 पर वीडियो आते थे। अभी के टाइम पे मेरे 4 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। एवरेज व्यू 50,000 से कम हो गए हैं, because मैं ज़्यादा वीडियोस डालता नहीं हूँ, 50,000 से कम हो गए, बट स्टिल ब्रांड मुझको अभी भी उतने ही पैसे पे करते हैं या फिर उससे ज़्यादा करते हैं जब मैं उस टाइम पे चार्ज करता था 3 लाख सब्सक्राइबर्स पे। तो सब्सक्राइबर्स मैटर करते हैं और व्यूज़ भी डेफिनेटली मैटर करते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ऑडियंस का साइज़ मैटर करता है, इसी से पता चलेगा कि आपकी वैल्यू क्या है, आपको कितने पैसे मिलने चाहिए। तीसरी चीज़ जो मैटर करती है वो है आपका टाइप ऑफ स्पॉन्सरशिप, या फिर ये चीज़ मैं मानूँ समझाऊँ आपको स्पेशली कि आप ब्रांड को कितना टाइम देते हो अपनी वीडियो में, मतलब उस पर ज़्यादा आपका टाइम लग रहा है, आपकी मेहनत लग रही है, तो डेफिनेटली वहाँ पर आप ब्रांड से ज़्यादा चार्ज कर सकते हो। दो टाइप की वीडियो होती है स्पेशली, तीन टाइप की होती है। वैसे इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता दूँ, मैं स्पेशली एक किसके ऊपर वीडियो बना रखी है ऑलरेडी कि ऐसे आपको यूट्यूब स्पॉन्सरशिप लेनी है, कितने टाइप की स्पॉन्सरशिप होती है, वो वीडियो मैं ऊपर आई बटन पर भी लगा दूंगा आपके लिए और नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी लगा दूंगा, आप उसको वॉच कर सकते हो इस वीडियो के बाद। तो स्पेशली अगर मैं आपको बताऊं, तीन टाइप की स्पॉन्सरशिप लेके चलता हूँ। सबसे पहले स्पॉन्सरशिप इंटीग्रेटेड, जहाँ पे आप 2 मिनट का पार्ट ब्रांड को देते हो, बोलते हो 60 सेकंड से लेकर 120 सेकंड्स मैं आपके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, अपने इस वीडियो के बीच में आपका पार्ट डालूंगा, आपके ब्रांड को प्रमोट करूंगा। दूसरी वीडियो डेडिकेटेड वीडियो, जहाँ पर आप पूरी वीडियो ब्रांड के ऊपर बनाते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने इसका एक रिव्यू कर दिया ब्लू येटी का, ब्लू येटी ने मुझे स्पॉन्सरशिप दी इस माइक्रोफोन ने, ठीक है, माइक्रोफोन के ब्रांड ने, और मैंने इस पूरे माइक का रिव्यू किया, एक वीडियो पूरी डेडिकेटेड इसके ऊपर बनाई, वहां पर मैं ब्रांड से ज़्यादा चार्ज कर सकता हूँ compare to integrated video. Third type का जो आपको ध्यान रखना है इस टाइम पे वो है बार्टर कोलैबोरेशन। ये स्पेशली उन लोगों के लिए जिनके कम सब्सक्राइबर्स है। अगर आपके 1000 से नीचे सब्सक्राइबर है, मैं बोलूँगा कुछ और मत करो, सिर्फ बार्टर कोलैबोरेशन करो। अब रिसेंटली सोनी ने मुझे कैमरा भेजा है और सोनी ने मुझे इसके अलावा कुछ नहीं दिया, उन्होंने जस्ट मुझे कैमरा दिया, और इसको बोलते हैं बार्टर कोलैबोरेशन, जहाँ पर ब्रांड आपको उसकी सर्विस, अगर वो सर्विस प्रमोट करते हैं तो वो अपनी सर्विस आपको दे देंगे, या फिर अगर वो प्रोडक्ट प्रमोट करते हैं तो वो अपना प्रोडक्ट आपको दे देंगे। इसको बोलते हैं बार्टर कोलैबोरेशन, और इन रिटर्न आप उनके लिए एक वीडियो बना के दोगे। यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ एक टिप भी शेयर करना चाहता हूँ। अब एक पॉइंट पर ऐसा होगा, ब्रांड के साथ हमेशा नेगोशिएशन होते हैं। क्या होता है कि अगर आप पैसे बोल रहे हो ब्रांड को, आपने 10,000 रुपीज़ बोले, मैं 10,000 रुपीज़ स्पॉन्सरशिप के चार्ज करता हूँ, ब्रांड हो सकता है 5,000 बोले। आपको हमेशा फ्लेक्सिबल रहना है, ऐसा नहीं आपने 10,000 बोल दिया तो भाई 10,000 ख़त्म, ठीक है। आपको कम करना पड़ेगा अपने रेट, या तो पहले ही बढ़ा दो, थोड़ा सा हल्का सा बढ़ा के बोलो और फिर बाद में कम कर दो, ये एक टिप है। या तो फिर आपका रेट है वो कम होने ही वाला है, क्योंकि ब्रांड हमेशा नेगोशिएट करता है। अभी मैं आपको फाइनली बताता हूँ कि मैंने ओवरऑल कितने चार्ज करे अपनी यूट्यूब की जर्नी में, 100 के सब्सक्राइबर्स पे, 10,000 सब्सक्राइबर्स पे, या फिर उससे ज़्यादा। अब के टाइम पे मैं कितना चार्ज करता हूँ ये आपको ओवरऑल दिखाता हूँ, और आपको कितने चार्ज करनी चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। और ये एग्जैक्ट नहीं होने वाला है, डिपेंड करता है आपकी नीश के ऊपर, आपकी क्वालिटी ऑफ कंटेंट के ऊपर और बाकी चीज़ों के ऊपर जो मैंने आपको इससे पहले बता चुकी हूँ ऑलरेडी। यहाँ पर मैंने 5 पार्ट में इन चीज़ों इनको डिवाइड करा है। 0 to 1000 है तब मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा आप कोलैबोरेशन करो, पेड कोलैबोरेशन करो। स्पेशली आप कोलैबोरेशन करते हो तो बार्टर कोलैबोरेशन करो, जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आपको बताया, जहां पर आप ब्रांड से प्रोडक्ट या उनकी सर्विस ले लेते हो इन रिटर्न, ठीक है। वो उस पर आप वीडियो बना सकते हो, वीडियो के व्यूज़ मिलेंगे आपको, चैनल भी ग्रो करेगा, आपको प्रोडक्ट भी मिल गया है। तो स्टार्टिंग के लिए ये बहुत अच्छा है, बार्टर कोलैबोरेशन पे जाओ और कुछ मत करो, ब्रांड पैसे भी देगा। क्या फ़ायदा 500 1000 रुपीज़ से इतना फ़ायदा नहीं है जितना वो ब्रांड के साथ आप कनेक्शन बिल्ड करके वो प्रोडक्ट ले लेते हो। नेक्स्ट चीज़ आती है हमारा नैनो, जहाँ पर 1000 से आपके 10,000 सब्सक्राइबर्स हैं, वहाँ पर आपको कितने चार्ज करने चाहिए। और मैं स्पेशली उस टाइम पे कितना चार्ज करता था, स्पेशली मुझे अगर मैं बताऊँ अपने हिसाब से, मेरे को फर्स्ट स्पॉन्सरशिप जो मिली थी वो इसी टाइम पर मिली थी जब मेरे अराउंड 10,000 सब्सक्राइबर्स मैंने टच कर दिए थे या फिर होने वाले थे, टच कर दिए थे शायद, हाँ उस टाइम पर मेरे को मिली थी, वो थी 12,000 रुपीज़। तो उस टाइम पर मुझे 10,000 प्लस मिले थे जब मेरे सिर्फ 10,000 के अराउंड सब्सक्राइबर्स थे। डेडिकेटेड वीडियो थी, Instagram का कुछ एप्लीकेशन था शायद वो, उसको प्रमोट किया था मैंने और मुझको 10,000 से ज़्यादा रुपीज़ मिले थे एक स्पॉन्सरशिप के। और बाद में लेकिन मैंने उस वीडियो को हटा दिया था, कुछ लफड़ा हो गया था। ये सब चीज़ें मैं आपको टिप्स के ऊपर बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो आएगी टिप्स के ऊपर, ठीक है, कि क्या चीज़ आपको ध्यान में रखनी चाहिए स्पॉन्सरशिप लेते वक्त, स्पॉन्सरशिप लेने के बाद, स्पॉन्सरशिप लेने से पहले। थर्ड चीज़ जो आती है हमारी माइक्रो में 10,000 से लेकर 1 लाख सब्सक्राइबर्स आपके होते हैं, अभी हैं या होंगे जब, तो आपको क्या करना है, आपको barter collaboration, integrated video, dedicated video मैंने आपको बताया था 2 मिनट्स और पूरी वीडियो का, ठीक है। वो उसमें क्या करना है आपको कि 1000 से लेके 10,000 रुपीज़ आप चार्ज कर सकते हो अकॉर्डिंग टू मी, और डेडिकेटेड में आप 2,000 से लेकर 20,000 चार्ज कर सकते हो। मैंने इस पॉइंट पर कितने किए थे, 20,000 से ज़्यादा करता था। फॉर एग्जांपल मैं बताऊँ $300 इतने मैं चार्ज करता था। मैं डॉलर्स में मोस्टली ब्रांड को बात करता था स्टार्टिंग में, अब मैं रुपीज़ में करता हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं इस टाइम की। इस टाइम पर मेरे चैनल पर अराउंड 5 लाख सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। मैक्रो बोलेंगे इसे, मैक्रो 1 लाख से लेके 1 मिलियन तक अगर आपके सब्सक्राइबर्स हैं तब आप इतना चार्ज कर सकते हो। इंटीग्रेटेड वीडियो जहाँ पे 2 मिनट का पार्ट रहेगा ब्रांड का, और डेडिकेटेड वीडियो जहाँ पे पूरी वीडियो ब्रांड के ऊपर रहेगी। और मैंने इस टाइम पर, आज के टाइम पर अगर मैं बात करूँ 500 के, और मैं इस कैटेगरी में मैक्रो इन्फ्लुएंसर की कैटेगरी में, और इस पॉइंट पर मैं चार्ज करता हूँ 50K plus, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिख रखा है। और बाकी अगर आप सेलिब्रिटी बन जाते हो, 1 मिलियन से ज़्यादा आपके हो जाते हैं, तब तो पूछो ही मत, इस टाइम पे तो मौज है। फिर आपके इंटीग्रेटेड के आपके कम से कम 1 लाख आने वाले हैं। डिपेंड करता है फिर से आपकी नीश के ऊपर, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखना। डेडिकेटेड के आपके आने वाले 1 लाख प्लस डेफिनेटली आने वाले हैं, इससे भी ज़्यादा। ये मैंने ऐसी लेके चल रहा हूँ मैं, ठीक है, इससे ज़्यादा ही आते हैं मोस्टली। जो भी मेरे जानने वाले यूट्यूबर्स हैं जिनके 1 मिलियन से आते हैं, उनके तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा आते हैं। अब मैं ये थर्ड चीज़ बता दूँ, डिस्क्रिप्शन लिंक स्पॉन्सरशिप। अभी मेरे उतने 1 मिलियन हुए नहीं है तो मुझे इसका आइडिया नहीं, मैं अपने रेट नहीं बता सकता। डिस्क्रिप्शन लिंक स्पॉन्सरशिप का अगर मैं आपको बताऊँ ये क्या चीज़ होती है, कई बार क्या होता है ब्रांड आपको ये बोलेगा, ये रिसेंटली मुझको अभी मेरे साथ हुआ है कुछ टाइम पहले। इसमें क्या होता है, डिस्क्रिप्शन लिंक स्पॉन्सरशिप में ब्रांड आपको सामने से बोलेगा आपकी कोई पॉपुलर वीडियो के अंदर उनका लिंक छोड़ दो, जो उनकी रिलेटेबल वीडियो की वहाँ पर आपको बोलेगा कि अपने डिस्क्रिप्शन में बस हमारा लिंक डाल दो ब्रांड का, ठीक है, ये लिंक डाल दो और उसके बदले आपको पैसे मिल जाएंगे। तो रिसेंटली कुछ ब्रांड ने मेरे साथ ऐसा करा है और मैंने उनसे कितने चार्ज करे, मैंने उनसे चार्ज करे हैं 10,000 रुपीज़ पर वीडियो। 10,000 रुपीज़ पर वीडियो मैंने चार्ज करे। अगर आप सेलिब्रिटी हो जाते हो तब तो 50,000 रुपीज़, 50,000 से ज़्यादा चार्ज कर सकते हो आप। फिलहाल के टाइम पे मैंने 10,000 प्लस चार्ज करे उन ब्रांड से, सिर्फ एक लिंक अपनी वीडियो के अंदर डालने के। एट the end मैंने आपको अपने एंड से चीज़ें काफ़ी बता दी है। बाकी आप एक बार स्पॉन्सरशिप करोगे, दो बार करोगे, तीन बार करोगे, चार पाँच, पाँचवीं बार के बाद तो आप किसी से पूछोगे ही नहीं कि मुझको कितना चार्ज करना चाहिए। आपको खुद पता होगा आप कितना चार्ज करोगे, कितना बोलना चाहिए किस ब्रांड को। लास्ट में बस ये चीज़ ऐड करूँगा कि एक स्पॉन्सरशिप का कम से कम 100 रुपीज़ पर 1000 से लेके 1000 रुपीज़ पर 1000 व्यूज़ तक रहेगा, ठीक है। कहीं बार इससे ज़्यादा हो सकता है, लेकिन इससे कम तो बिल्कुल मत करना। 100 रुपीज़ पर 1000 व्यूज़ से नीचे मत करना स्पॉन्सरशिप। मैंने आज तक नहीं करी है, ना मैंने किसी और की देखी है जो जिन्होंने करी हो। तो I hope आपको आइडिया हो चुका होगा कि आपको कितने रुपए चार्ज करने हैं ब्रांड से, कितने रुपीज़ बोलने हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा आने वाली वीडियोस के अंदर कि आपको ब्रांड को कैसे रीच करना है, कैसे ब्रांड ढूंढना है, कैसे उनको ईमेल सेंड करना है। लास्ट वीडियो अगर मेरी वॉच करना चाहते हो 3 ways to get a YouTube sponsorship, तो उसको वॉच कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आएगी तो ज़रूर लाइक कर देना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि फ्यूचर में आपको ऐसी वीडियोज़ और मिले। अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा।